नमस्कार दोस्तों, PathFinder के medieval Indian history series में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर mahipal singh rathore और आज इस lecture में हम चर्चा करेंगे Rajput Kingdoms के बारे में। तो पिछले lecture में मैंने आपसे राष्ट्रकूट, प्रतिहार और पाल वंश, इनके तीन के बीच में चले ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल के बारे में चर्चा कर ली थी। मैंने आपको एक छोटा सा हिंट पहले भी दे दिया था कि जो गुर्जर प्रतिहार शासन है उसका ब्रेकडाउन होगा और मल्टीपल Rajput Kingdoms आएंगे, तो आज उसी वाले पार्ट को हम कवर करने वाले हैं। देखिए, भारत के medieval history में जो Early Medieval History का टाइम पीरियड है सेवेंथ सेंचुरी टू ट्वेल्थ सेंचुरी, ये 500 साल का समय कई बार rajput age के नाम से भी जाना जाता है। इसे rajput age क्यों कहते हैं? क्योंकि उत्तर और मध्य भारत के पूरे भूभाग पर ऑलमोस्ट 20 टू 30 Rajput Kingdoms का शासन था और इन Rajput Kingdoms में से जो नॉर्थ इंडिया में थे उन्होंने जो तुर्को इस्लामिक आक्रमण थे उनको रोका है और लगभग 500 साल तक इस इस्लामिक इन्वेजन को सिंध के एरिया तक रोके रखा था। ज्यादातर Rajput Kingdoms 500 इयर्स के लिए पूरी तरह डोमिनेंट थे और दिल्ली में तुर्किक सल्तनत टाइम पीरियड आने के बाद भी ये राजस्थान के भूभाग पर और इनफैक्ट मध्य प्रदेश के भी काफी हिस्से पर रूल करना कंटिन्यू रखते हैं। Even during the Mughal time period these Rajput dynasties were ruling over the area of Rajasthan. तो उस समय जो हिंदू आर्ट आर्किटेक्चर है उसको सबसे ज्यादा बढ़ावा Rajput Kingdoms ने ही दिया है और कई डायनेस्टीज ऑलमोस्ट 1000 टू 1200 ईयर्स तक कंटिन्यू होती हैं। तो आज इन्हीं 30 मेजर राजपूत डायनेस्टीज में से कुछ इंपॉर्टेंट डायनेस्टीज के बारे में हम पढ़ेंगे। तो जिन राजाओं ने डायनेस्टी को एस्टैब्लिश किया, जिन्होंने बहुत बड़ी बड़ी लड़ाइयाँ जीती, उनके बारे में upsc हमसे सवाल पूछता है, तो उन्हीं इंपॉर्टेंट किंग्स को हम पढ़ेंगे। क्योंकि देखिए, सभी डायनेस्टीज की सारी डिटेल्स मैं आपको बताने बैठ गया तो वो upsc पहली बात पूछता नहीं है और दूसरा उसमें कम से कम चले जाएंगे 30 से 40 घंटे। लेकिन मैं अभी आपको बता देता हूँ कि अगर आप स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, जैसे कि मध्य प्रदेश वाले स्टूडेंट्स हैं, उनको मध्य प्रदेश की सभी डायनेस्टीज की डिटेल्स याद करनी पड़ेंगी। राजस्थान के जो स्टूडेंट्स हैं, आरपीएससी के एग्जाम्स के लिए आपको राजस्थान के सारे डायनेस्टीज के हर राजा के बारे में डिटेल जानकारी होनी जरूरी है, वो स्टेट लेवल के एग्जाम पर आती है। जो भी डायनेस्टीज upsc पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है उनके बारे में मैं आपको जानकारी इस lecture में दूंगा। आपको पीडीएफ डाउनलोड करना है इस lecture का या मेरे कोई भी lecture का, तो मेरे टेलीग्राम चैनल पर जुड़िए, वहां पर आपको lecture के नोटिफिकेशंस भी प्राप्त हो जाएंगे। हो सकता है यूट्यूब पे कई बार मिस कर जाओ, लेकिन अगर आपने बेल आइकन दबा रखा है, सब्सक्राइब कर रखा है तो मिस होगा नहीं। So please do subscribe to the channel. अपने अन्य मित्र जो एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की, उनसे PathFinder के बारे में जानकारी साझा कीजिए, उन्हें भी कहिए कि चैनल को शेयर करें। मैं चाहता हूं कि जब तक मैं हिस्ट्री का नेक्स्ट lecture अपलोड करूं, सब्सक्राइबर 20,000 और बढ़ जाने चाहिए। तो देखते हैं कि क्या आप लोग सब्सक्राइबर को बढ़वा सकते हैं। एक बार आपने करवा दिया था, let's see if you can do it once again. Medieval history मैं आपको यहाँ पर यूट्यूब पर भी पढ़ा रहा हूँ, लेकिन अगर आप मुझसे लाइव पढ़ना चाहते हैं, आपको कोई डाउट्स हैं, इंटरेक्ट करना चाहते हैं आप क्लास में, तो वो इस प्लेटफॉर्म पर पॉसिबल नहीं है। वो पॉसिबल है केवल Unacademy के प्लेटफॉर्म पर। तो मैं और Unacademy के अन्य सभी एजुकेटर्स यहाँ पर लाइव पढ़ाते हैं। तो आपको प्लस और आइकॉनिक दोनों में से कोई भी एक सब्सक्रिप्शन लेने के बाद इन क्लासेस को ज्वाइन करने का मौका मिलेगा। सब्सक्रिप्शन लेते वक्त अगर आप महिपाल कोड का इस्तेमाल करेंगे तो आपको 10% डिस्काउंट भी मिलेगा। ऑप्शनल के भी कई कोर्सेज यहाँ पर शामिल हैं और अभी एक इंट्रोडक्टरी ऑफर चल रहा है कॉम्बो सब्सक्रिप्शन पर, जिसमें जीएस और ऑप्शनल दोनों की कोर्स, दोनों की क्लासेस आपको मिल जाती हैं, मटेरियल भी मिल जाता है जीएस का, साथ में test series for prelims, mains and optional, ये सब कुछ आपको एक साथ मिलेगा। Not even for seventy one thousand rupees, you will get it for even less if you apply the code Mahipal. हर बुधवार को नए बैचेस बनते हैं, तो जैसे ही आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको वेंसडे को नया बैच ज्वाइन कर लेना है। तो आपको ये सोचना नहीं पड़ेगा कि मैं आज ज्वाइन कर रहा हूँ तो पुराना बैच चल रहा है, नहीं, आपको नया बैच ज्वाइन करना है। आपका पूरा नया शेड्यूल हर बुधवार को अवेलेबल होगा। इस वक्त प्लस प्लेटफॉर्म पर मेरा एक कोर्स चल रहा है post independence history of India का, इसे ज़रूर ज्वाइन कीजिए अगर आप प्लस सब्सक्राइबर हैं। तो पिछले लेक्चर्स में हमने चर्चा करी थी गुर्जर प्रतिहार वंश की। इलेवेंथ सेंचुरी आते आते, ग्यारहवीं सदी आते आते ये काफ़ी कमज़ोर हो गया था। इसके कमज़ोर होने पर इसी गुर्जर प्रतिहार वंश के अधीन आने वाले एरियाज ने अपने आप को इंडिपेंडेंट घोषित करना शुरू कर दिया। तो मान लीजिए ये वाला एरिया है राजस्थान वाला, तो यहाँ पर एक चहमान डायनेस्टी हुआ करती थी, वो पहले प्रतिहार वंश के अंडर ही रूल करती थी, लेकिन अब जब प्रतिहार कमजोर हो गए तो इन्होंने अपने आप को इंडिपेंडेंट घोषित कर दिया। यहाँ पर परमार्स ने एमपी वाले रीजन में अपने आप को इंडिपेंडेंट घोषित कर दिया। तो इस प्रकार से कई छोटे बड़े किंगडम्स बनते हैं, ज्यादातर सभी प्रतिहार वंश से ही इंडिपेंडेंट होकर बने थे। अब ये समय फिर से पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी का आ जाता है। आपको याद होगा मैंने बताया था ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल, वो 200 साल का जो टाइम पीरियड था उस समय भी लगातार लड़ाइयां चलती है, वो भी थोड़ा पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी वाला पीरियड था। और ये 11वीं सदी का जो टाइम पीरियड है इसमें ये एक तो ब्रेकअप हो रहा है प्रतिहार वंश का, और उसके बाद ये सभी किंगडम्स आपस में भी बहुत लड़ाइयां लड़ रहे हैं, तो इसके कारण पावर वैक्यूम एक 11वीं सदी में नॉर्थ इंडिया में बनना शुरू होता है। और इसी का फायदा आगे चलकर आप देखेंगे कि घुरिद डायनेस्टी उठाना शुरू कर देती है। गजनविद डायनेस्टी के भी इन्वेजन थे, ये दोनों बताऊंगा मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर्स के अंदर, हम डिस्कस करेंगे गजनवीद और घुरिद इन्वेजन्स क्या थे, तो इनको भी हम डिस्कस करेंगे। लेकिन अभी आपको समझा रहा हूं कि कैसे एक पॉलिटिकल वैक्यूम धीरे धीरे बनता जा रहा है। भारत के इतिहास में प्रतिहार वंश और साथ साथ में Rajput Kingdoms के ओरिजिन को लेकर हिस्टोरियंस में काफी डिबेट रहता है। पिछले लेक्चर में भी मैंने आपको बताया था कि प्रतिहार वंश के ओरिजिन को लेकर भी काफी सारे हिस्टोरियंस में डिबेट रहता है। कुछ उसी प्रकार का डिबेट राजपूत के ओरिजिन को लेकर है। एक्चुअली इसको लेकर तीन थियरीज बताई जाती हैं कि राजपूत कौन थे और ये कहाँ से आए और इनके किंगडम्स एस्टैब्लिश कैसे हुए। तो देखो, एक थियरी तो ये है Agnikul theory, which is more related to mythology than real history. Agnikul theory ये कहती है कि माउंट आबू नाम का एक uh, पर्वतीय क्षेत्र है राजस्थान में, वहां पर गुरु शिखर नाम की एक पहाड़ी है, उसके पास में एक यज्ञ किया गया था ऋषि वशिष्ठ के द्वारा, और यहाँ से चार राजपूत हीरोज इरप्ट होते हैं उस अग्नि से और वो चार Rajput Kingdoms को बनाते हैं। पर अगेन ये हिस्टोरिकल फैक्ट नहीं हो सकता है। दूसरी और तीसरी थियरी ज़्यादा प्लॉजिबल हैं और ज़्यादा हिस्टोरिकली एक्यूरेट हैं। तो दूसरी थियरी ये कहती है कि राजपूत वैदिक काल के क्षत्रियों के ही कंटिन्यूएशन में है। तो होता यह है कि बीच में कई ऐसी डायनेस्टीज पावर में आ गई जो क्षत्रिय नहीं थी, लेकिन देखिए उस समय कास्ट आइडेंटिटी इतनी रिजिड नहीं थी।
जो एंशिएंट और मिडिवल टाइम पीरियड था, शुरुआती मिडिवल टाइम पीरियड, उस समय कास्ट इंटरचेंजेबल थी। जैसे कि जो पावर में आ गया वो kshatriya कहलाया, जिसके पास राजकाज है वो kshatriya कहलाया। तो इसीलिए जो kshatriya वैदिक टाइम पीरियड में वर्ण हुआ करता था उन्हीं का कंटिन्यूएशन है। और आप देखेंगे कि कई राजपूत डायनेस्टीज अपने आप को सूर्यवंशी या चंद्रवंशी कहते हैं, तो चंद्रवंशी, सूर्यवंशी, राम और कृष्ण भगवान के वंशज अपने आप को उस तरह से कहते हैं। तो ये डेफिनेटली एक कंटिन्यूएशन का लिंक यहाँ पर हमें हिस्टोरिकल सोर्स मिलता है। तीसरी थियरी ये कहती है कि राजपूत फॉरेन ओरिजिन के हैं। इसका क्या मतलब है? देखिए, भारत में फर्स्ट सेंचुरी, सेकेंड सेंचुरी से लगातार सेंट्रल एशियन ट्राइब्स के इन्वेजन्स होते रहे। इनफैक्ट अगर आप लोगों ने एंशिएंट हिस्ट्री को थोड़ा बहुत पढ़ा है या फिर अगर याद हो तो याद कीजिए कि गुप्ता वंश का अंत भी या पतन भी इन्हीं सेंट्रल एशियन ट्राइब्स के या हूण के आक्रमण से हुआ था। तो ये कंटिन्यूअस जो शक, हूण, ये सारी ट्राइब्स आकर यहाँ पर अटैक कर रही थी, उनमें से कई यहाँ पर बस जाती हैं नॉर्थ वेस्ट इंडिया में और धीरे धीरे ये यहाँ के समाज में असिमिलेट होना शुरू हो जाती हैं, यहाँ पर घुलना मिलना शुरू हो जाती हैं। And since they had power तो वो kshatriya वर्ण या फिर राजपूत कहलाना शुरू हो जाते हैं। तो इन्हें साइथियंस, बेसिकली सेंट्रल एशियंस के डिसेंडेंट्स बताया गया है, व्हाइट हून्स का डिसेंडेंट्स बताया गया है। और ये धीरे धीरे एक, एक दो साल में नहीं हुआ था, ये जो पूरा प्रोसेस है 400-500 साल लेता है और उसके बाद ये राजपूत यहाँ पर एस्टैब्लिश हो जाते हैं। तो ये तीन थियरीज हैं। इसमें एक जो डाउट रहता है वो यही रहता है कि कास्ट फिर कैसे, उनको कास्ट सिस्टम में कैसे असिमिलेट किया गया। तो अगेन इसका आंसर यही है कि एंशिएंट टाइम पीरियड में कास्ट फ्लूइड थी। फ्लूइड का मतलब है कि वो बदल सकती थी डिपेंडिंग ऑन कि आप क्या कर रहे हैं। तो कास्ट सिस्टम इतना रिजिड या इतना सख्त नहीं था कि जो जिस जाति का है वो कभी भी चेंज नहीं कर सकता। हालांकि एक दिन में या एक साल का प्रोसेस नहीं है, अगेन ये प्रोसेस भी कुछ दशकों का या कुछ सदियों का है। ओके, अब इससे पहले कि आप कमेंट टाइप करो और मुझसे पूछो कि इन दोनों में से कौन सी थियरी सही है, मैं आपको ये बता देता हूँ कि एज ए टीचर मेरा काम यह है कि मैं आपको रेलेवेंट हिस्टोरिकल डिबेट्स या रेलेवेंट हिस्टोरिकल डेटा की जानकारी दूं। मैं एक हिस्टोरी, हिस्टोरिकल रिसर्चर नहीं हूँ, मैं रिसर्च नहीं करता और ना ही मैं हिस्ट्री पर कोई थियरी देता हूँ। I am simply a teacher जो उन रिसर्चेस को, उन थियरीज को आपके समक्ष प्रस्तुत करता है एक सिंपल भाषा में जिसे आप समझ सकें। ओके, तो ये एक ऑनगोइंग डिबेट है, जैसे जैसे इसमें डेवलपमेंट्स होंगे वैसे वैसे हम भी आपको अपडेट करते जाएंगे। लेकिन अभी ऐसा नहीं है कि इसमें हर महीने कुछ अपडेट होता है, ये बहुत ही लंबा प्रोसेस है, हिस्ट्री में हर चीज़ धीरे ही होती है। तो देखिए अपने अपने मेरिट्स एंड डीमेरिट्स हैं दोनों थियरीज के, कुछ प्रोज हैं कुछ कॉन्स हैं। ऑप्शनल लेवल में वो सब पूछा जाता है, जीएस के स्तर पर आपसे ये कभी पूछा नहीं जाएगा, तो आप इसमें ज़्यादा अंदर जाइए मत, आप अपना एग्जाम में क्वेश्चन सॉल्व करने के प्रति ज़्यादा ध्यान रखिए। तो क्वेश्चन इससे कभी आने वाला नहीं है, ये भी मैं आपको बता दूं, ठीक है। स्टेट पीसीएस पूछ सकते हैं, यूपीएससी कभी नहीं पूछने वाला है। यूपीएससी जिन बातों से आपसे सवाल पूछेगा वो है ये वाली स्लाइड में। तो आपको ये पता होना चाहिए कि कौन सा वंश किस जगह से शासन करता था, क्या राजधानी थी, कौन से राजा ने उसको स्थापित किया था, किसने सबसे ज्यादा उसको पावरफुल बनाया था और किसके समय शासन का पतन हुआ या अंत हुआ। ऑलराइट, तो मेजर राजपूत डायनेस्टीज के नाम कुछ इस प्रकार से हैं। चहमान या Chauhan दिल्ली और अजमेर के। तो कई जगह आपको नाम ये भी लिखा हुआ दिखेगा, ये भी सही है, ओरिजिनल नाम यही था चहमान।
और बाद में वो चेंज होकर बोलने में Chauhan हो गया। दिल्ली के Tomar, कन्नौज के राठौड़, आगे चलकर जोधपुर के राठौड़ हो जाते हैं ये, Mewar के सिसोदिया और गुहिल, बुंदेलखंड के चंदेल, मालवा के परमार, गुजरात के solanki, इन्हें चालुक्य भी कहा जाता है, और वाराणसी के गहड़वाल या फिर गहरवार, दोनों ही नाम बिल्कुल सही हैं, दोनों का इंटरचेंज करके यूज होता है, गहरवार या Gahadwal, this is the same dynasty. तो ये मेजर डायनेस्टीज हैं जिनके बारे में आपको डिटेल्स मालूम होनी चाहिए। अब राजपूत हिस्ट्री के बारे में काफी कुछ लिखा है कर्नल जेम्स टॉड ने। अब ये जेम्स टॉड कौन है? देखिए, जेम्स टॉड एक ब्रिटिश पॉलिटिकल एजेंट था। ये राजस्थान में तैनात किया गया था during the nineteen century and he was very much interested in history. तो जब वो यहाँ पर तैनात थे तब इन्होंने इतिहास लिखना शुरू किया और इन्होंने राजपूत इतिहास के बारे में काफ़ी कुछ लिखा है। तो कर्नल जेम्स टॉड ने बहुत रिसर्च किया था, जगह जगह जाकर अलग अलग डायनेस्टीज़ के डॉक्यूमेंट्स को इन्होंने एनालाइज किया, उसको फिर इंग्लिश में इन्होंने अपनी किताबें लिखी। The annals and antiquities of Rajputana नाम की इनकी किताब है, तो उसी में से आप देखिए ये उस किताब का ही इंडेक्स पेज है। यहाँ पर आप देख सकते हो सारी डायनेस्टी जो इंपॉर्टेंट है उनके नाम उन्होंने यहाँ पर लिखे हैं। तो राजपूत हिस्ट्री को काफ़ी हद तक डॉक्यूमेंट कर्नल जेम्स टॉड ने किया है। लेकिन इतनी सारी डायनेस्टीज पर यूपीएससी ने अभी तक सवाल पूछे नहीं है। मेनली यूपीएससी इन डायनेस्टीज के बारे में सवाल पूछता है जिनके बारे में एनसीईआरटी में जानकारी दी हुई है। तो ये एनसीईआरटी का मैप है, आप चाहें तो वहां पर भी इसे देख सकते हैं। लेकिन एनसीईआरटी में कॉम्प्रिहेंसिव इन्फॉर्मेशन नहीं है इसके बारे में, तो थोड़ा इसे अच्छे से पढ़ लेना, इस lecture को देख लेना और याद रख लेना। आइए सबसे पहले बात करते हैं Tomar वंश की। Tomar डायनेस्टी दिल्ली और हरियाणा वाले क्षेत्र में रूल किया करती थी। 736 टू 1152 इनका टाइम पीरियड है। अब यहां पर ध्यान देना कि कई बार आपको कोइंसाइडिंग टाइम पीरियड भी दिखेगा प्रतिहार वंश के साथ, क्योंकि कई बार एग्जैक्टली हमें डेट मालूम नहीं है कि किस दिन इन्होंने अपने आप को राजा घोषित कर दिया। थे सभी प्रतिहार वंश के अधीन, लेकिन किस दिन से ये इंडिपेंडेंट थे ये थोड़ा सा क्लियर नहीं होता है कई डायनेस्टीज के केसेस में, तो आपको ओवरलैपिंग टाइम पीरियड भी देखने को मिलेंगे। ऑलराइट, तो गुर्जर प्रतिहार वंश के वसाल थे। वसाल का मतलब क्या होता है कि वो उसके अधीन थे और बाद में ये पावरफुल हो जाते हैं, दिल्ली हरियाणा का क्षेत्र अपने कंट्रोल में ले लेते हैं। अल्टीमेटली इनके हाथ से पावर चला जाता है चहमान्स के पास। तो Tomar डायनेस्टी जो रूल कर रही थी मेनली दिल्ली से, वहां पर उन्होंने दिल्ली को अपना कैपिटल भी बनाया था और वहां पर उन्होंने कुछ किले भी बनवाए, लेकिन ये फाइनली लड़ाई हार जाते हैं चहमान से। और कौन से चहमान से? राजस्थान के शाकंभरी वाले चहमान डायनेस्टी से। तो इसके बाद से तोमर्स के हाथ से दिल्ली चली जाती है और चहमान्स का रूल हो जाता है दिल्ली पर। अच्छा, Tomar का जो कैपिटल है उसे अनंगपुर भी कहा जाता था, ये दिल्ली वाला ही एरिया है, तो अनंगपुर इनका कैपिटल है। अनंगपाल Tomar ने, कई बार आप ये देखोगे कि अनंगपाल Tomar ने दिल्ली को बसाया है, ये एक फैक्ट आपको कई जगह लिखा हुआ मिलेगा। एक्चुअली दिल्ली को बहुत लोगों ने बसाया है, बहुत बार बसाया है। मैंने दिल्ली के ऊपर एक स्पेशल क्लास ली थी, आप चाहें तो मैं उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, उसको देखना। हिस्ट्री ऑफ दिल्ली मैंने अलग से एक बार डिस्कस किया था, उस क्लास को चाहो तो आप देख सकते हो। तो Anangpal Tomar was one of the famous rulers of this dynasty. 1058 में लाल कोट नाम का किला, जो आज के समय में कुतुब मीनार के आसपास वाला क्षेत्र है, वो वाला एरिया जो ओरिजिनल किला है वहां पर, वो अनंगपाल Tomar ने बनाया था। Actually he was Anangpal the second. तो दो अनंगपाल हैं उस डायनेस्टी में, लेकिन UPSC आपसे सिर्फ अनंगपाल नाम से भी पूछ सकती है, तो ये ध्यान रखिएगा। अनंगपाल Tomar ने लाल कोट नाम का किला बनवाया। अब इसी किले को बाद में पृथ्वीराज Chauhan ने रेनोवेट कराया था, फिर उसे कहने लगे थे किला राय पिथौरा। अगला किंगडम जो हमें डिस्कस करना है वो है मेवाड़। तो मेवाड़ कौन सा एरिया है? मेवाड़ का कोर एरिया रहा है हमेशा ये वाला, दक्षिणी राजस्थान। अब जब रूलर्स बहुत पावरफुल हैं, जैसे कि राणा कुंभा मेवाड़ डायनेस्टी के एक रूलर थे, तो उनके समय में एरिया काफ़ी बढ़ जाएगा, आसपास के कई सारे छोटे बड़े किंगडम्स को वो अपने कंट्रोल में ले लेते हैं। लेकिन जब राजा पावरफुल नहीं है तब फिर एरिया श्रिंक हो जाता है। कोर एरिया हमेशा ये रहता है, तो आपको हर डायनेस्टी का कोर एरिया अच्छे से पता होना चाहिए। मेवाड़ के अंदर दो मेजर डायनेस्टीज हैं। तो मेवाड़ के रूलिंग डायनेस्टी को दो हिस्सों में विभाजित किया जाता है। पहली रूलिंग डायनेस्टी थी गोहिल या गोहिलोत डायनेस्टी, और उस समय मेवाड़ का नाम था मेदपत। तो कभी पुराने नाम से भी पूछ सकते हैं सवाल, मेदपत के राजा कौन थे? सो मेदपत इस मेवाड़। तो 728 से 1303 के बीच में गुहिलोत वंश का यहाँ पर शासन है। बाद में जो मेवाड़ के हिस्टोरिकल रिकॉर्ड्स हैं वो बताते हैं कि इस डायनेस्टी की डायनेस्टी की स्थापना गुहदत्त के द्वारा करी गई थी, लेकिन हिस्टोरियंस के पॉइंट ऑफ व्यू से डायनेस्टी की स्थापना बप्पा रावल ने करी है। बप्पा रावल वैसे नाइन्थ डिसेंडेंट है, लेकिन उसके पहले उनके पहले जो भी जो राजा थे वो इतने पावरफुल नहीं थे। Bappa Rawal was that person who was most powerful. इन्होंने शासन को अच्छे से स्थापित किया, एक बड़ा किंगडम बनाया, और बप्पा रावल का टाइम पीरियड है 728 टू 753। इसीलिए एट्थ सेंचुरी से बप्पा रावल का राज यहाँ पर स्टार्ट होता है। और बप्पा रावल का नाम याद कीजिए, बैटल ऑफ राजस्थान में भी आया था, जब इन्होंने राष्ट्रकूट राजाओं के साथ मिलकर सिंध में सिंध के मुस्लिम डायनेस्टी से लड़ाई लड़ी थी और सिंध तक इस्लामिक शासन को रोक दिया था। तो बप्पा रावल जो हैं, इनके टाइम पीरियड में या शुरुआती गुहिलोत डायनेस्टी के टाइम पीरियड में मेवाड़ का कैपिटल उदयपुर और चित्तौड़ नहीं था। ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है। Capital was Nagda and Ahad. तो ये दो जगह हैं, है दोनों उदयपुर के पास में ही है, एक तो प्रैक्टिकली उदयपुर के अंदर ही है, लेकिन कैपिटल उदयपुर या चित्तौड़ नहीं था। मैं इसीलिए बता रहा हूँ क्योंकि आप लोग क्या है कि बहुत ज़्यादा फिल्में वगैरह देख के समझते हैं कि चित्तौड़ और उदयपुर ही कैपिटल है, लेकिन नहीं, हर डायनेस्टी के जो एक या दो कैपिटल्स हैं वो सभी इंपॉर्टेंट हैं, डायरेक्टली एग्जाम में पूछे जाते हैं, सो प्लीज रिमेंबर दीज. ये डायनेस्टी भी गुर्जर प्रतिहार वंश के अधीन हुआ करती थी। सम टाइम इन टेंथ और इलेवेंथ सेंचुरी ये पूरी तरह इंडिपेंडेंट हो जाती है। तो वैसे बप्पा रावल के समय में भी काफी हद तक इंडिपेंडेंस या सॉवरेंटी इनके पास थी, लेकिन पूरी तरह से ये इंडिपेंडेंट हो जाते हैं टेंथ सेंचुरी के आसपास। फिर इसी डायनेस्टी ने चित्तौड़गढ़ के किले को बनवाया। अब चित्तौड़ का जो किला है उसका ओरिजिनल नाम है चित्रकूट। तो चित्रकूट का जो ये किला है इसको धीरे धीरे कई वंशों ने डेवलप किया, कई राजाओं ने इसको बनवाया, किसी एक राजा ने इस किले को पूरी तरह से नहीं बनवाया है। अब ज्यादातर रिकॉर्ड्स ये कहते हैं कि इस किले को राष्ट्रकूट समय में बनवाया गया था या प्रतिहार वंश के समय भी बनवाया गया था, लेकिन हाँ, जो गुहिलोत डायनेस्टी है उसने इसको काफी बड़े स्तर पर डेवलप किया।
और इस किले का एक बहुत इंपॉर्टेंट योगदान रहा है कई सारे अरब इन्वेजन्स में। तो अरब्स को म्लेच्छ कहा जाता था। एंशिएंट और medieval history में जो भी व्यक्ति भारत में बाहर से आता था उसको म्लेच्छ कहा जाता था। तो ये टर्म आपको कई बार हिस्ट्री की किताबों में देखने को मिलेगा। 500 साल तक मेवाड़ पर शासन करने के बाद गुहिल वंश खत्म हो जाता है और उसकी जगह दूसरी डायनेस्टी मेवाड़ पर अब रूल करती है। तो दोनों थे रिलेटेड, आपस में रिलेटेड थे, ऐसा नहीं है कि कोई बिल्कुल ही नई फैमिली आ गई थी, but it was a different branch of the family. तो जो रूल करते थे चित्तौड़ से उनको टाइटल दिया जाता था रावल। तो लास्ट आखिरी रावल थे रावल रतन सिंह। तो रावल रतन सिंह जो हैं ये 1303 में इनकी मृत्यु हो जाती है। 1303 में दिल्ली के सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी ने मेवाड़ पर आक्रमण किया था। उस आक्रमण में रावल रतन सिंह की मृत्यु हो जाती है लड़ाई लड़ते लड़ते, and entire Mewar royal family या जितने भी जो मेजर फाइटिंग लोग थे, फाइट करने वाली उम्र के लोग थे, उनकी मृत्यु हो जाती है चित्तौड़ के आक्रमण में। अब उस समय एक दूसरी ब्रांच जो है वो अपने आप को स्थापित करती है as the ruler of Mewar. तो ये कुछ साल बाद होता है एंड that dynasty और that branch was from the village called Sisod. तो सिसोद नाम का एक गांव था, वहां से इसी परिवार की एक दूसरी ब्रांच फिर से अपना सत्ता स्थापित करती है। जो खिलजी डायनेस्टी ने, दिल्ली के सुल्तान ने मेवाड़ को अपने कंट्रोल में ले लिया था, उस कंट्रोल को हटाया जाता है और फिर से मेवाड़ को स्थापित किया जाता है। और ये डायनेस्टी अब अपना टाइटल रखती है राणा। तो आपने नाम सुना होगा राणा प्रताप। तो राणा प्रताप सिंह जो है वो इसी डायनेस्टी के अंदर आते हैं। लेकिन जो पुराने राजा हैं जो गुहिलोत वंश के थे उनका टाइटल होता था रावल। तो इसीलिए Rawal Ratan Singh 1303, he was the last Rawal. और उसके बाद जो पावर आता है वो राणा कहलाते हैं, जो अपना टाइटल है वो राणा रखते हैं। तो राणा कुंभा, राणा प्रताप, राणा उदय सिंह, ये सभी नाम आगे आपको देखने को मिलेंगे। तो इस डायनेस्टी को सिसोदिया वंश भी कहा जाता है क्योंकि वो सिसोद नाम के गांव से थे। ओके, तो आपको याद क्या रखना है, गुहिलोत वंश 500 years and then again Sisodia वंश फॉर अप्रोक्सीमेटली नेक्स्ट 700 ईयर्स। अब आ जाते हैं हम चहमान्स पर। तो देखिए पहली बात दिमाग में बिठा लो, चहमान बहुत सारे हैं, ठीक है। सो चौहान्स बहुत सारे किंगडम्स एस्टैब्लिश करते हैं। Chauhan रणथंबोर में भी हैं, अजमेर में भी हैं, दिल्ली में भी हैं, नाडोल में भी हैं, जालोर में भी हैं। तो ये सभी जगह राजस्थान या उसके आसपास के क्षेत्र में है। लेकिन जो चौहान्स का ओरिजिन है वो बताया जाता है शाकंभरी नाम की जगह से। आप लोगों ने सांबर झील का नाम सुना होगा, सॉल्ट वाटर लेक है, राजस्थान में स्थित है। तो सांबर झील में ही शाकंभरी माता का मंदिर है, वहां से ओरिजिन बताया जाता है चहमान्स का, या उनका जो ओरिजिनल रूल है वो उसी क्षेत्र में था। तो ये जयपुर के पास वाला एरिया है, it is somewhere between Jaipur and Ajmer. तो वो वाला जो एरिया है वहां पर चहमान्स रूल करते थे some time around six seven century. Of course they were the vassals of Pratihara dynasty. लेकिन धीरे धीरे प्रतिहार वंश कमजोर होता जाता है और चहमान्स अपना पावर बढ़ाते जाते हैं। इस वंश के सिंहराज चहमान ने पहली बार अपने आप को महाराजाधिराज घोषित कर दिया। तो कई बार जो हमें सिक्के मिलते हैं या इंस्क्रिप्शन है, मेजरली rajput history हमें इंस्क्रिप्शंस के माध्यम से पता चलती है।
तो शिलालेख या इंस्क्रिप्शन में जिसके नाम के आगे महाराजा या महाराजाधिराज लिखा रहता है, इसका मतलब है उस व्यक्ति ने, उस राजा ने अपने आप को इंडिपेंडेंट घोषित कर दिया था, वो किसी और के अधीन नहीं थे। So Sinhraj is the first one जिनके बारे में हमें इंस्क्रिप्शंस मिलते हैं दैट ही वॉज इंडिपेंडेंट। बारहवीं सदी आते आते ये एक अच्छा खासा पावर अपना एस्टाब्लिश कर चुके हैं राजस्थान में, खास करके अजमेर जयपुर वाले क्षेत्र में। और अब ये अपना कैपिटल शाकंभरी से भी मूव कर देते हैं अजय मेरू नाम के शहर में, जिसको अब अजमेर के नाम से जाना जाता है। तो ट्वेल्थ सेंचुरी में अजय राज द्वितीय चहमान राजा ने अपना कैपिटल बनाया अजमेर को या अजय मेरू को। और इसी डायनेस्टी में आगे होंगे पृथ्वीराज द थर्ड। ये वो पृथ्वीराज Chauhan है जिनको आप जानते हैं, इतिहास में नाम तो सबने सुना ही होगा। तो इस डायनेस्टी का ओरिजिनल नाम ध्यान रखना चहमान है, वो नाम बोलने में Chauhan हो गया और अब वो स्पेलिंग यही हो जाती है, both are same. Alright. Ajmer और राजस्थान में अपना शासन स्थापित करने के बाद Chauhan डायनेस्टी ने उत्तर दिशा की तरफ अपना पावर बढ़ाया। सबसे पहले दिल्ली के Tomars को उन्होंने हराया और दिल्ली या दिल्ली का अपने कंट्रोल में ली। उसके बाद से ये कहलाने लगे चौहान्स ऑफ अजय अजमेर दिल्ली। तो आप कई जगह इतिहास की किताबों में ये भी नाम देखोगे, चौहान्स ऑफ दिल्ली अजमेर या चौहान्स ऑफ अजमेर दिल्ली, ये एक ही है, this is the same Chauhan dynasty. तो पहले उनका कैपिटल अजमेर था, दिल्ली को जीतने के बाद दिल्ली को उन्होंने अपना कैपिटल बना लिया। अब इसी वक्त पंजाब और हरियाणा की तरफ भी इन्होंने एक्सपांड किया। तो उत्तर दिशा में ये काफ़ी पावरफुल हो गए थे, उत्तर दिशा की तरफ काफ़ी आगे बढ़ गए थे। और उसी समय अफगानिस्तान में घुरीद्स का रूल था। तो घुरीद डायनेस्टी जो घुर नाम की जगह से रूल करती थी, इसके ये कॉन्फ्लिक्ट में आते हैं, इनके साथ इनका संपर्क होता है और लड़ाई होती है, और उसी लड़ाई का नाम है बैटल ऑफ तराइन। तो Mohammad Ghori was the ruler in Afghanistan, और यहाँ पर दिल्ली के गद्दी पर शासन था पृथ्वीराज तृतीय का। तो ये थर्ड लिख लेना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो Chauhan डायनेस्टी में दो पृथ्वीराज पहले ही हो चुके थे, ये तीसरे पृथ्वीराज थे। तो पृथ्वीराज Chauhan 11 साल की उम्र में राजा बन गए थे और 16 साल की उम्र के बाद इन्होंने बहुत लड़ाइयाँ जीती है और इन्होंने हर दिशा में एक्सपांशन किया। तो बैटल ऑफ महोबा एक फेमस लड़ाई जो इन्होंने जीती जिसमें चंदेल डायनेस्टी को हराया था। तो this is towards Madhya Pradesh, Uttar Pradesh, उस दिशा में काफ़ी बढ़ गया एम्पायर इनका because of the battle of Mahoba, ये जीतने के कारण। लेकिन मेन चैलेंज जो Chauhan डायनेस्टी को मिलता है वो अब मोहम्मद घोरी की तरफ से मिलता है because of the control of Tabar Hind area. तो तबर हिंद कौन सा एरिया है? या आज का जो पंजाब एरिया है, भारत पाकिस्तान का जो बॉर्डर है, लगभग वही क्षेत्र है तबर हिंद। और तबर हिंद वाला क्षेत्र भटिंडा के आसपास का क्षेत्र है। तो वहां पर कंट्रोल को लेकर दोनों के बीच में लड़ाई होती है, जिसको हम अगले लेक्चर में डिटेल में डिस्कस करेंगे। अभी के लिए आप Chauhan डायनेस्टी के बारे में बस ये याद रखिए कि पृथ्वीराज Chauhan की इस लड़ाई में मृत्यु हो जाती है। उसके बाद Chauhan पावर उत्तर भारत में काफ़ी कमज़ोर हो जाता है, लेकिन पूरी तरह से खत्म नहीं होता, क्योंकि Chauhan के कई अलग अलग ब्रांचेस अपने आप को राजस्थान के विभिन्न हिस्सों में स्थापित कर लेते हैं। तो अगर आप ये पढ़ा है आपने कहीं पर कि पृथ्वीराज को बंदी बनाकर ले गया था मोहम्मद घोरी, ये सब केवल किंवदंतियां हैं, ये हिस्ट्री नहीं है। History is that that Prithviraj Chauhan was defeated and most probably he was killed in the battle of Tarain, the second battle of Tarain.
उसके बाद पृथ्वीराज के ही बेटे ने अजमेर पर रूल किया, उनके भाई ने भी वहाँ पर उनके रूल को चैलेंज करने की कोशिश करी, एक इंटरनल गृह युद्ध हो जाता है। उसके बाद एक ब्रांच चली जाती है कहाँ पर, रणथंबोर। तो आपने रणथंबोर का नाम भी सुना होगा, I am sure, national park है वहाँ पर, टाइगर्स हैं, तो वहाँ पर एक किला है बहुत फेमस। तो वो रणथंबोर का जो किला है वो इन्हीं पृथ्वीराज के वंशजों ने बसाया था और वहाँ पर एक अलग Chauhan dynasty की स्थापना करी। और Chauhan और भी कई जगह थे, Chauhan केवल शाकंभरी या फिर अजमेर क्षेत्र में नहीं थे, आगे चलकर इन्होंने राजस्थान के कई क्षेत्रों में अपनी अलग अलग डायनेस्टीज बसाई। उनमें दो इंपॉर्टेंट नाम है, केवल नाम याद रख लो, आपका यूपीएससी में काम चल जाएगा। एक है चहमान्स ऑफ नाडोल। तो नाडोल जगह जो है ये आज के समय में मारवाड़ में आती है, वेस्टर्न राजस्थान वाला जो रीजन है, यहाँ पर नाडोल नाम का एक, एक जगह है, वहाँ पर भी एक Chauhan dynasty थी। And another dynasty was at a place called Jalore. तो ये दोनों ही जालोर और नाडोल, ये दोनों वेस्टर्न राजस्थान में स्थित हैं, ये भी माइनर ब्रांचेस हैं Chauhan dynasty की। और इसके अलावा Chauhan dynasty आगे भी गुजरात के भी कई क्षेत्रों में चली गई थी, बट अगेन हमें थोड़ा सा अपने आप को लिमिट करना होता है क्योंकि हर डायनेस्टी के हर राजा के बारे में हम नहीं पढ़ सकते हैं, आप इसको थोड़ा सा समझिए। तो कुल मिलाकर ये जो Chauhan dynasty है इसका रूल, इसका एरिया आपको पता होना चाहिए। जनरल एरिया, टाइम पीरियड क्या है, तो आप देख सकते हैं टेंथ टू ट्वेल्थ सेंचुरी, ये वाला वो टाइम है 10वीं से 12वीं शताब्दी के बीच में जब Chauhan पावर अपने चरम पर था, राजस्थान के ज़्यादातर हिस्सों पर इनका शासन था और वेस्टर्न राजस्थान, ईस्टर्न राजस्थान सभी जगह इनका रूल हो गया था टिल पंजाब एरिया। नाडोल के Chauhan वंश के स्थापक हैं लक्ष्मण या फिर राव लाखा। तो यहाँ पर कई रूलर्स के नाम के आगे आप राजा नहीं राव देखोगे। तो राजस्थान में ये एक ट्रेडिशन कई जगह था, कई Rajput Kingdoms में राव या फिर रावल ये टाइटल रहता था। तो ऐसे कई सारे टाइटल्स आपको देखने को मिलेंगे। अगली डायनेस्टी है गाहड़वाल। गाहड़वाल या गहरवार, ये दोनों इन्हीं के नाम हैं। ये रूल करते थे वाराणसी से। कुछ समय कन्नौज भी इन्होंने अपना कैपिटल बनाया था, बट इनका primary core area was eastern Uttar Pradesh, Varanasi वाला क्षेत्र। तो यहाँ पर 1089 एडी में चंद्रदेव नाम के एक राजा हैं जिन्होंने अपने आप को इंडिपेंडेंट घोषित कर दिया। और पहले यहाँ पर कालोचूरी किंगडम पावरफुल हुआ करता था। कालाचूरीज कौन है, चोल, चेर, ये सब किंगडम्स के बारे में हम अगले lecture में डिस्कस करेंगे, डेक्कन किंगडम्स आएंगे। तो यहाँ पर कालाचूरी पावर खत्म होने के बाद या कमजोर होने के बाद चंद्रदेव गहड़वाल डायनेस्टी को इंडिपेंडेंटली एस्टैब्लिश करते हैं। 12वीं शताब्दी के मध्य में 1114 टू 1155 में गहड़वाल साम्राज्य अपने चरम पर था under the rule of Govind Chandra. राजा गोविंद चंद्र ने इस डायनेस्टी को अपने पीक पर पहुंचाया। सबसे ज्यादा पावरफुल रूलर कौन है? गोविंद चंद्र है। और इनके समय इन्होंने कई लड़ाइयाँ लड़ी, गजनवीद अटैक्स भी हुए थे कई सारे, उनको भी इन्होंने रोका और पाल वंश के साथ भी इनकी लड़ाई होती है। तो ये सारे इनके अचीवमेंट्स हैं। गोविंद चंद्र के ही ग्रैंडसन थे राजा जयचंद्र। तो राजा जयचंद्र या जयचंद एक ही बात है। जयचंद्र ने भी घुरीद के साथ लड़ाई लड़ी, यानी कि अफगान पावर घुरीद। उसके साथ ही गहड़वाल डायनेस्टी दिल्ली की Chauhan dynasty से भी लड़ाई लड़ चुका था, क्योंकि दोनों पड़ोसी थे तो दोनों का आपस में टकरार था। अब आप जो इतिहास में वो कहानी पढ़ते हो संयोगिता को राजा पृथ्वीराज Chauhan जो हैं वो स्वयंवर से भगा कर ले गए और इसीलिए जयचंद्र ने साथ दिया मोहम्मद घोरी का, वो पूरी तरह से गलत स्टोरी है। It is completely devoid of historical facts, align with some of the stories. तो आपको हिस्टोरिकल फैक्ट्स ध्यान में रखने हैं कि जयचंद्र किस डायनेस्टी के राजा थे। Jayachandra was the ruler of Gahadwal dynasty. Uttar Pradesh वाला क्षेत्र जो है वहां पर इनका रूल था। बैटल ऑफ तराइन में Chauhan डायनेस्टी को हराने के बाद मोहम्मद गोरी ने गाहड़वाल डायनेस्टी से लड़ाई लड़ी और यहाँ पर जयचंद्र भी इनसे हार जाते हैं। लेकिन जयचंद्र का जो किंगडम है वो पूरी तरह से खत्म नहीं होता है। कैसे? इनके जो वंशज हैं वो किसी ना किसी रूप में वाराणसी में अपना कंट्रोल रखते हैं। तो भारत में एक बहुत ही पॉपुलर मिथ है कि जयचंद जो है इन्होंने देश से गद्दारी करी। तो फर्स्ट ऑफ ऑल उस समय देश का कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता था, और दूसरी बात, जयचंद खुद मोहम्मद घोरी से लड़ाई लड़ते हैं और उस लड़ाई में मारे जाते हैं, क्योंकि 1192 में Chauhan डायनेस्टी को हराने के बाद घुरीद डायनेस्टी ने अगला हमला गाहड़वाल डायनेस्टी पर किया था, गाहड़वाल किंगडम पर किया था, और वहां पर जयचंद्र खुद लड़ाई में लड़ते लड़ते मारे जाते हैं। लेकिन इनके जो वंशज हैं वो वाराणसी पर कुछ सालों तक रूल कर रहे थे। इसके हमें कई प्रमाण मिलते हैं। सल्तनत टाइम पीरियड के जो रिकॉर्ड्स हैं वो भी बताते हैं कि वाराणसी में जयचंद्र की जो डायनेस्टी है बहुत ही कमजोर हो गई थी, Gahadwal dynasty, but it still had some control over Varanasi. Okay, अब इन्हीं के एक वंशज राजस्थान की तरफ चले जाते हैं और राजस्थान में जाकर एक नई डायनेस्टी को स्थापित करते हैं और इस डायनेस्टी को आगे नाम दिया गया राठौड़। तो इन्हें शुरुआत में कन्नौजिया राठौड़ भी कहा जाता था, क्योंकि इनका कैपिटल कन्नौज भी था कुछ समय के लिए, तो कन्नौजिया राठौड़ भी कहते थे। और ये डायनेस्टी अपने आप को वेस्टर्न राजस्थान में एस्टैब्लिश कर लेती है। तो जयचंद्र के ही एक वंशज थे Rao Siha, and Rao Siha is the founder of the Rathore dynasty, और यही राठौड़ डायनेस्टी आगे चलकर जोधपुर पर रूल करेगी। हालांकि डायरेक्टली राव सिहा ने जोधपुर पर रूल नहीं किया था, इन्होंने पहले पाली नाम का एक एरिया है वहां पर रूल किया, फिर खेड़ नाम की एक जगह है वहां से इन्होंने रूल किया, और उसके बाद जाकर इनके वंशजों ने जोधपुर पर शासन किया। कुछ हिस्टोरिकल सोर्सेस में जोधपुर के राठौड़ डायनेस्टी अपने आप को राष्ट्रकूट डायनेस्टी से भी लिंक्ड बताती है। कैसे? राष्ट्रकूट्स का जब पतन हो जाता है तब वो आकर गाहड़वाल डायनेस्टी की स्थापना करते हैं और गाहड़वाल ही आगे चलकर राठौड़ डायनेस्टी की स्थापना करते हैं। हालांकि ये वाला जो फैक्ट है इसको ज़्यादातर हिस्टोरियंस मानते नहीं है, लेकिन राठौड़ किंगडम की स्थापना होती है दो जगहों पर, एक तो पाली और एक आप लिख लेना यहाँ पर लिखा हुआ नहीं है खेड़, और उसके बाद तीसरा स्थान था मंडोर और चौथा स्थान था जोधपुर। तो कभी कभी पुराने कैपिटल पूछ लेते हैं तो कैपिटल ध्यान में रखना, Mewar के भी और मारवाड़ के भी। बाय the way यही राठौड़ या जोधपुर किंगडम मारवाड़ कहलाता है, it is the one one and the same kingdom. So Marwar वाला जो एरिया है दैट इज वेस्टर्न राजस्थान, और इसी का जो बहुत फेमस किला है पश्चिमी राजस्थान का मेहरानगढ़, ये जोधपुर शहर में स्थित है, इसे बनवाया था राव जोधा ने। तो मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि यहाँ पर बहुत सारे रूलर्स का टाइटल राव के नाम से आप देखेंगे, राजा नहीं लिखा जाता था, राव लिखा जाता था। तो राव जोधा का शासन था 1438 से 1489 तक, और इन्होंने ही जोधपुर की स्थापना करी थी। That is why the city is called Jodhpur after Rao Jodha, और उन्होंने इस किले को बनवाया। इससे पहले कैपिटल था मंडोर, ये भी जोधपुर शहर के पास में ही स्थित है। तो राव जोधा का नाम ध्यान में रखना है। टाइम पीरियड क्या है? फिफ्टींथ सेंचुरी, तो ये पंद्रहवीं शताब्दी है। अब इतने सारे राजाओं के नाम तो मैंने आपको बता दिए, लेकिन अब आपको ये भी बताता हूं कि क्वेश्चन कैसे आएंगे। देखिए क्वेश्चन आएंगे क्रोनोलॉजी के। इस तरह के सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं कि इनमें से पहले कौन सी घटना हुई, Chauhan का दिल्ली पर शासन, राव जोधा का जोधपुर शहर को बसाना, राव, राणा उदय सिंह का उदयपुर को बसाना, इस तरह के क्वेश्चंस आपको पूछे जाएंगे। तो इसीलिए medieval history के अंदर time period is very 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 important. तो जहां पर मैं आपको बता रहा हूं, हाईलाइट करवा रहा हूं, उसे जरूर मार्क कर लेना। तो ये फिफ्टीन सेंचुरी में Rao Jodha is establishing the city of Jodhpur and the fort of Mehrangarh. अगला किंगडम या डायनेस्टी जो हमें पढ़ना है वो है सोलंकीज ऑफ गुजरात। अब कुछ सोर्सेस इन्हें चालुक्यज ऑफ गुजरात भी कहते हैं। तो याद है आपको पहले हमने एक चालुक्य के बारे में पढ़ा था लेक्चर नंबर वन में, डेक्कन में जो रूल किया करते थे। तो ये वही चालुक्य के वसाल्स हुआ करते थे, लेकिन कई हिस्टोरियंस कहते हैं कि ये वही चालुक्य डायनेस्टी है जो आगे गुजरात में अपने आप को solanki नाम से रूल कर, नाम से शासन कर रही है। तो ये उन्हीं का कंटिन्यूएशन है। कुछ हिस्टोरियंस कहते हैं कि ये उन चालुक्य के वसाल हुआ करते थे, उनके अधीन हुआ करते थे और बाद में इन्होंने अपने आप को इंडिपेंडेंट घोषित कर दिया। तो ये Chalukya of Vengi, Chalukya of Kalyani वाले सेम नहीं है। चालुक्य डायनेस्टी बहुत सारी है, मैंने आपको पहले भी बताया था, eastern Chalukya, Chalukyas of Vatapi, Chalukyas of Vengi, तो ये चालुक्यस ऑफ गुजरात हैं। तो तीनों अलग अलग हैं, कंफ्यूज बिल्कुल मत होना, मैं बार बार इसीलिए रिपीट कर रहा हूँ। ओके, तो चालुक्यस या solanki डायनेस्टी जो है ये गुजरात में 940 में इंडिपेंडेंट होती है अंडर द रूलर मूलराज। तो मूलराज वहां पर एक लोकल चावड़ा डायनेस्टी को रिप्लेस करके अपना शासन स्थापित करते हैं और ये गुजरात, राजस्थान और मालवा के क्षेत्र में टेंथ टू थर्टीन सेंचुरी तक रूल करते हैं। तो दसवीं से तेरहवीं शताब्दी के बीच में Solanki power is paramount in Gujarat. इनका कैपिटल था अनहिलवाड़ा या अनहिलवाड़ा, एक ही बात है। आज के समय में इस शहर को कहते हैं पाटन। तो पाटन कहाँ पर स्थित है? अहमदाबाद से लगभग 100-120 किलोमीटर्स नॉर्थ में। This is Patan. Patan ये वो जगह है जहां पर रानी की वाव स्थित है। तो ये जो रानी की वाव आप सुनते हैं, ये इसी solanki डायनेस्टी की एक रानी, रानी उदयमती ने बनवाया था इलेवेंथ सेंचुरी में। आप लोगों के लिए एक छोटा सा सवाल है, ये रानी उदयमती जो है ये किस राजा की वाइफ थी, ये आप मुझे बताएंगे कमेंट में अगर आप लोगों को पता है। और दूसरा सवाल, ये रानी की वाव भारतीय करेंसी के कौन से नोट पर होता है? दस रुपए, बीस रुपए, सौ रुपए, कौन से वाले नोट पे रानी की वाव का फोटोग्राफ है, ये भी आप मुझे बताएंगे। सो रानी की वाव is a step well, जिनको नहीं पता तो बाद में कभी इसको डिटेल में पढ़ा देंगे। अगर आप चाहते हो कि मैं इस पर ही एक अलग लेक्चर लूँ, रानी की वाव का आर्किटेक्चर बहुत ही ज़बरदस्त है, तो कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा। तो आपको ध्यान में रखना है कि इनका कैपिटल अनिलवाड़ा, लगभग ये लोकेशन है इसकी, पाटन। और एक मैं छोटा सा पॉइंट यहाँ पे ऐड करना चाहता हूँ, मैंने यूट्यूब पर कई वीडियोज़ देखे हैं जो अनिलवाड़ा और अही छतरपुर को कंफ्यूज कर देते हैं। तो देखो, हिस्ट्री सही सोर्स से और सही टीचर से पढ़ो, वरना हिस्ट्री हमेशा के लिए ख़राब हो जाएगी। मैं किसी का नाम नहीं लेता, कुछ नहीं करता, but it is very important to read history either from books और you read it from teachers who are responsible. इसी solanki डायनेस्टी के एक रूलर भीमदेव solanki के शासन के समय महमूद गजनी ने सोमनाथ टेम्पल को डिस्ट्रॉय कर दिया था। तो उन शासक का नाम भी पूछ सकते हैं आपसे कभी एग्जाम में, भीमा द फर्स्ट या भीमदेव solanki, दोनों ही सही है। इनके शासनकाल में सोमनाथ मंदिर पर हमला किया गया और उसे पूरी तरह से डिस्ट्रॉय कर दिया गया। वैसे सोमनाथ मंदिर को कई बार डिस्ट्रॉय किया गया है, कई बार उसे फिर से बनाया गया है, but this was one of the first, this was the first time it was attacked and completely destroyed. इसी वंश के एक और राजा कर्णदेव solanki ने एक भील राजा अशावल को हराकर कर्णावती शहर की स्थापना करी साबरमती नदी के किनारे। यही कर्णावती आज अहमदाबाद सिटी है। तो अहमदाबाद जो है ये कर्णावती भी नाम से जाना जाता है। इनफैक्ट कई बार डिमांड होती है कि शहर का नाम बदलकर कर्णावती कर दिया जाए, तो ये भी राजा कर्णदेव solanki के कारण नाम दिया जाता है। तो चालुक्य वंश के हमें कई सारे सिक्के देखने को मिलते हैं। तो ये वाले उनके कुछ कॉइन्स हैं, आप देख सकते हैं, they are very beautiful coins. अगली डायनेस्टी है चंदेल। चंदेल रूल करते थे बुंदेलखंड के क्षेत्र पर। तो ये बुंदेलखंड क्षेत्र आज के समय उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश दोनों में आता है, लेकिन उस समय ये चंदेल डायनेस्टी का रूल काफ़ी बड़े एरिया पर था। In fact many parts of Bihar, Chhattisgarh, ये सब भी इनके कंट्रोल में आते थे। एक और नाम यहाँ पर लिख लेना, लिखा हुआ नहीं है, बुंदेलखंड को जेजक भुक्ति के नाम से भी जाना जाता था। जेजक भुक्ति, तो जेजक भुक्ति नाम से इस एरिया को जाना जाता था, इसीलिए इस डायनेस्टी को कई बार चंदेल्स ऑफ जेजक भुक्ति भी कहते हैं। इस डायनेस्टी की स्थापना वैसे नाइन्थ सेंचुरी के एक राजा नानुक ने कर दी थी, लेकिन ये पूरी तरह से गुर्जर प्रतिहार वंश से इंडिपेंडेंट नहीं थे, ये उस समय तक भी गुर्जर प्रतिहार वंश के अधीन ही थे। तो एक और राजा हैं दसवीं सदी में यशोवर्मन। कुछ इतिहासकार इनको बताते हैं कि ये इंडिपेंडेंट थे काफ़ी हद तक, लेकिन अभी भी चंदेल वंश पूरी तरह से इंडिपेंडेंट नहीं था। सच्ची इंडिपेंडेंस इन्हें या फिर सच्ची तरीके से इनका पावर एस्टैब्लिश किया जाता है राजा धंग के द्वारा। इनका टाइम पीरियड क्या था? 950 से 999, यानी कि दसवीं सदी का सेकेंड हाफ। उस समय ये प्रैक्टिकली इंडिपेंडेंट हो चुके थे, पूरी तरह से इंडिपेंडेंट थे, हर तरह से इंडिपेंडेंट थे और ये काफ़ी पावरफुल रूलर्स थे। ये हमें कैसे पता चलता है? क्योंकि एक तो इन्होंने बहुत सारे मंदिर बनवाए और दूसरा कई दूसरे पड़ोसी राजाओं को इन्होंने लड़ाई में हराया। तो इनकी टकरार होती थी मेनली मध्य प्रदेश के दूसरे पड़ोसी राज्यों से, तो मालवा के परमार और त्रिपुरी के कालाचूरी, इन डायनेस्टीज के साथ इनकी लड़ाई चलती थी। ये त्रिपुरी कौन सा है? ये वो त्रिपुरा नहीं है उत्तर पूर्व भारत का। This Tripuri is near Jabalpur, Madhya Pradesh. याद करो कांग्रेस का त्रिपुरी सेशन कौन से साल में हुआ था, बताना जरा कमेंट में। तो ये इनके साथ लड़ाई भी लड़ते थे और इस डायनेस्टी का सबसे बड़ा योगदान है खजुराहो में स्थित मंदिरों को बनवाना। तो खजुराहो में जो नागर स्टाइल के टेम्पल बने हुए हैं, ये वर्ल्ड फेमस मंदिर हैं और शानदार एग्जाम्पल्स हैं उत्तर भारत की नागर स्टाइल के। इन मंदिरों को बनवाया कई चंदेल रूलर्स ने। तो जैसे कि ये वाला है विश्वनाथ मंदिर, आप चाहो तो लिख लेना, ये विश्वनाथ मंदिर है और इसे बनवाया था राजा धंग ने, ठीक है। तो ये वाला राजा धंग ने बनवाया था विश्वनाथ मंदिर। फिर कंदरिया महादेव मंदिर जो है वो बनवाया था राजा विद्याधर ने। तो विद्याधर चंदेल उन्होंने बनवाया कंदरिया महादेव। तो यशोवर्मन ने भी कुछ मंदिर बनवाए, लेकिन जो सबसे बड़े बड़े मंदिर हैं वो धंग और विद्याधर, इन राजाओं के द्वारा बनवाए गए in the tenth and eleventh century. तो दसवीं और ग्यारहवीं शताब्दी में खजुराहो स्थित शानदार आर्किटेक्चरल मंदिर खजुराहो के, ये इस डायनेस्टी के राजाओं के द्वारा बनवाए गए। लेकिन अब ग्यारहवीं सदी के बाद चंदेल राजाओं पर लगातार अटैक होता है, जैसे कि गजनवीज और घुरीज का कंटिन्यूस अटैक होता है। और उत्तर भारत में जो Chauhan, Tomar, गहड़वाल्स के बीच में लड़ाई चल रही थी, उसके कारण क्या होता है कि उत्तर भारत से इन आर्मीज का सेंट्रल इंडिया तक पहुंचना काफ़ी आसान हो जाता है, क्योंकि उनके बीच में जो लड़ाई थी उसके कारण वो इतने मजबूत नहीं थे कि वो उस आक्रमण को उत्तर भारत में ही रोक लें। काफ़ी समय तो रोक रोक लिया था, लेकिन अल्टीमेटली ये आर्मीज अटैक करने के लिए या फिर रेड करने के लिए कई बार इन सेंट्रल इंडिया के किंगडम्स तक, solanki, गुजरात तक, वहां तक पहुंच जाती हैं। थर्टीन सेंचुरी आते आते चंदेल पावर दिल्ली की सल्तनत के सामने नहीं टिक पाता है and the Sultanate rule finally ends the Chandel power in thirteen century. अगला राजपूत किंगडम है परमार्स का। तो मालवा में परमार शासन था लगभग 500 सालों तक, 400 सालों तक, और ये नाइन्थ सेंचुरी से लेकर 1305 यानी कि चौदहवीं शताब्दी शुरू होती है, लगभग शुरू ही हुई थी, पाँच साल हुए थे, वहां तक इनका शासन रहता है। इनके दो कैपिटल थे, उज्जैन और धार, और इनका कोर एरिया था मालवा। मालवा क्या है? वेस्टर्न मध्य प्रदेश। तो आज के समय में जो पश्चिमी मध्य प्रदेश है उसको मालवा कहा जाता है, ये इनका कोर एरिया था। अब इंपॉर्टेंट फैक्ट ये है कि ये प्रतिहार नहीं बल्कि राष्ट्रकूट के वसाल्स थे, तो ये राष्ट्रकूट के अधीन थे, लेकिन बाद में ये इतने पावरफुल हो गए कि इन्होंने ही जाकर राष्ट्रकूट को हरा दिया, उन्हीं के कैपिटल पर हमला करके उसको मान्य खेत को इन्होंने डिस्ट्रॉय कर दिया, और उसके बाद अपने आप को इंडिपेंडेंट घोषित कर दिया नौ सौ बहत्तर में। तो 972 यानी कि टेंथ सेंचुरी में ये प्रॉपरली अच्छे से इंडिपेंडेंट हो जाते हैं और इतने पावरफुल हो गए कि अपने ही ओवरलॉर्ड्स यानी कि राष्ट्रकूट को इन्होंने हरा दिया था। परमार राजा फेमस हैं क्योंकि ये बहुत बड़े शैव भक्त थे और इन्होंने कई शिव मंदिर बनवाए जो आप आज भी मध्य प्रदेश के कई जगहों पर, कई जिलों में देख सकते हैं। इसी डायनेस्टी के सबसे फेमस राजा हैं राजा भोज। अब इनको कंफ्यूज मत करना, वो प्रतिहार मिहिर भोज अलग हैं और ये राजा भोज अलग हैं। तो ये राजा भोज परमार वंश के हैं, 1010 टू 1055 यानी कि ग्यारहवीं शताब्दी की शुरुआती काल में ये मौजूद थे, इनका शासन था और इनके टाइम पीरियड में परमार किंगडम अपने मैक्सिमम एक्सटेंट पर था। इनका साम्राज्य उत्तर में चित्तौड़ तक, दक्षिण में महाराष्ट्र के कोस्टल कोस्टल एरियाज यानी कि कोंकण, वेस्ट में साबरमती नदी यानी कि Ahmedabad city that is Solanki territory, and east में Vidisha which is almost centre of Madhya Pradesh, वहां तक इनका एरिया हुआ करता था। तो ये है राजा भोज, इनके स्टैचू आपको भोपाल में और मध्य प्रदेश के कई जगहों पर देखने को मिल जाएंगे। भोजपुर नाम के शहर में भोजेश्वर मंदिर जो है वो भी इन्हीं के द्वारा बनाया गया है। फिर 1305 में ये डायनेस्टी फाइनली खत्म हो जाती है। इस डायनेस्टी को फाइनली खत्म किया गया अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा। तो अलाउद्दीन खिलजी ने यहाँ पर अटैक किया और लास्ट परमार राजा महलक देव ये लड़ते लड़ते लड़ाई में इनकी डेथ हो जाती है और इसके बाद परमार वंश खत्म हो जाता है। उसके बाद यहाँ मालवा सल्तनत आएगी। तो यहाँ पर एक अलग डायनेस्टी थी मालवा सल्तनत, वो हम आगे पढ़ेंगे medieval history के नेक्स्ट लेक्चर्स में। तो देखिए उत्तर भारत में ये इतनी सारी राजपूत डायनेस्टीज, rajput Kingdoms जो हैं, ये आपस में भी कई बार लड़ते रहते थे। इनफैक्ट आपस में इतनी ज़्यादा लड़ाई थी फॉर डोमिनेंस, हर कोई पूरे उत्तर भारत पर या पूरे सेंट्रल इंडिया पर अपना कब्जा जमाना चाहता था कि उसके कारण ये इतने मजबूत नहीं हो पाए जितने प्रतिहार या फिर उसके पहले वर्धन डायनेस्टी थी या फिर गुप्ता डायनेस्टी थी।
तो चौहान्स काफ़ी पावरफुल थे, अजमेर दिल्ली पर उनका शासन था, लेकिन जब वो घुरीद्स के संपर्क में आते हैं तो बैटल ऑफ तराइन वहां पर ये लूज कर जाते हैं। पृथ्वीराज Chauhan की हार का एक बड़ा कारण ये था कि वो अपने साथ दूसरे राजाओं को शामिल नहीं कर पाए थे, और दूसरे राजा इसलिए नहीं आते थे क्योंकि उन्होंने पहले दूसरे राजाओं पर हमले किए थे, सभी के साथ लड़ाई चल रही थी, मेनली गढ़वाल्स के साथ उनका काफ़ी बड़ा पावर स्ट्रगल था। तो इसीलिए कोई ऐसा नहीं है कि बहुत बड़ी अलायंस बनाकर उनका साथ देने के लिए आ गया हो। तो इसीलिए गजनवीद आर्मी जो है या घुरीद आर्मीज जो हैं ये काफ़ी डीप तक स्ट्राइक करने में सफल रही, और इनके बारे में हम नेक्स्ट lecture में पढ़ ही लेंगे। तो तब तक के लिए इंतज़ार कीजिए। इसका पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। Unacademy Combat हर रविवार को होता है, इसमें हिस्सा ज़रूर लें। जितने भी Unacademy के सब्सक्रिप्शंस हैं वो आप ईएमआई पर अवेल कर सकते हैं, तो उसके लिए लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। हमारी दो टेस्ट सीरीज फ्री हैं, उनका फ़ायदा उठाइए। Thank you very much, have a great day.